नमस्ते दोस्तों कामीनी के किच्वेन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत यूनिक रेसिपी शायद ही आपने ऐसी रेसिपी पहले कभी ट्राइ की हो तो चलिए फटा-फट से यहां मैंने ले लिया है एक मैकी का पैकिट जो बड़ा वाला आता है ना साइद 12 से 14 रुपए का यह पैकिट आता है इसी पैकिट का हमने यूज किया है आप ज्यादा कॉण्टिटी में बना रहे हैं तो फिर ज्यादा मैगी ले सकते हैं लेकिन फिलाल हमने एक पैकिट ही मैगी यहां पे लिए है अब हम क्या करेंगे इस तरीके के अच्छे से होने देते हैं गरम तेल जब गरम हो जाएगा तब यहां पर हमें क्या करना है इस तरीके के मैगी को लेना है तो साबूत ही रखिएगा तोड़ना नहीं है वरना जब हम इसको तलेंगे ना तो इसे निकालने में दिक्कत हो जाएगी यानि फैल जाएए तो इस इसका टेस्ट कड़वा हो जाएगा तो बस हलकी हलकी गोल्डन होने लगे तुरत दिने अलट पलट कर लेना है और इस तरीके से बस हलका थोड़ा बहुत मैं और इसे ब्राउन कर लेती हूं अच्छे से पक जाए और सुन्दा बन इसमें आँ जाए तो चलिए इससे ज़् फ्राइ कर लेंगे तो यह हमारा फट जाएगा अब यहां पर फटा फट से से ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और एक कटोरी में यहां पर सूजी ले रही हूं सूजी आप कोई भी ले सकते हैं मोटी बारिक चलेगी कोई भी यहां पर रहती है मिर्च और बहुत महीन हम इस तरीके से काट सकते हैं यानि हरी मिर्च जो है पतली कटेगी चलिए अब यहां पर कटा हुआ हरा धन्याइड कर देते हैं साथ में डाल रहे हूं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा यानि कम अब आदा में चमठ की हम्स कर अ क्योंकि सूजी में तरहीं अच्छे से मैश करेंगे यहां जाए अच्छे से पानी हैं और बढ़िया से फूल जाएं तो लीजी हमने इसे अच्छे से कर लिया है तो इसे पतला नहीं रखना है तो इस बात का ध्यान दिजिए है अगर पतला दो दिन पहले डोकला की रेस्पी डाली थी तो मैंने आधा इनो डाल दिया था और आधे से भी कम इसमें बचा हुआ है ये देखिए बहुत ज़्यादा एक चुटकी इनो बचा हुआ है तो वह इनो मैं यहाँ पर एड़ कर रहे हूं इनो डालने से ही जो हमारा नाश्ता है यह काफी फलफी बनता है और बहुत ही अधा टेस्टी बनता बहुत ही नई रेसिपी है फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखिएगा आपको मज़ा आ जाएगा तो चलिए इनो को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते ताकि यह जो है ना आयक्टिवेट हो जाए और अब हमारी मैगी हमने तल करके रखी ती ना यह भी अच्छे से हो गई है ठंडी तो इसे भी हम हातों से इस तरीके से क्रश कर लेंगे यानि बारी कर लेंगे और बहुत ही मज़ेदार फ्रेंट सी रेसिपी है आप एक बार मेरे कहने से ट्राय जरूर कीजिएगा ना रेसिपी पसंद आए तो कहना तो चलिए फटा फट से हमने इस तरीके से हातों से मैश कर लिए जितना बारी को सके कर लीजिएगा और अब हम फटा फट से जो यह मिश्रन इना इसमें यह मैगी आट कर देंगे तो इस तरीके से हम मिक्स कर देंगे तो लीजी हमने अच्छे से mix कर लिया है लेकिन जैसे ही हमने इसमें को डालाना तो मैगी ने भी काफी पानी absorb कर लिया है, यानि मिश्रन हमारा dry लग रहा है, तो अब हम क्या करेंगे थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे, इसकी consistency को maintain कर लेंगे, यानि जैसा ये पहले था, ब चाण के पंशान को हम पहले ग्रीस कर लेंगे तो ज्ञादा तेल नहीं डालना है आप देख सकते हैं मैंने ब्रश की हल्प से ग्रीश किया है अब हम फड़ाफट से जो हमारा मिच्रन इनो डाला है उसमें इनो डालेंगे आप जैली करना है अब के पास इनो अधिक लोगए आपका काम बहुत एजिली हो जाता है तो लिजी हमने सारा मिच्टन इस तरह के से समें डाल दिया है और अब हम इसे फेला लेंगे तो फेला लेंगे ए मुशते प्रतवते सी किनारों को हमें किनारों कर लेना है ताकि इसके कॉर्णर से हैन फटे-फटे से नहां जितना हो सके आप यहां पे अपनी creativity दिखाएं और इसी स्मूद बना लेंगे तो सबसे पहले हम इसे इवन ली फैलाएंगे वह स्टरीके से हम इसे इवन कर लेंगे तो चलिए फटा-फटा से हमने इसे बढ़ियां से इस तरीके से कर लिया है इस मिश्रन में मैगी का बहुत ही टेस्टी मैगी का बहुत ही अमेजिंग लगता है आप हम इसे कर देंगे लिट से कवर और इसे हम पकने के लिए छोड देंगे बिलकुल मीडियल टु लो फ्लेव पर तो इसे पकते हुए दो मिनट के करीब हुए हैं और ये उपर से ब्रश की हरप सी हम इसमें प्रॉपर लगा लेंगे ताकि जो अब इसे पल्टे ना तो यह अच्छे से दूसी तरह से भी सिख जाए तो थोड़ा-थोड़ा ही मैंने आप ब्रश की हर्फ से तेल लगाया जाए तो दुबारा से कवर कर देंगे ताकि एक तरफ का बेस यह जानि प्रॉपर नीचे से पक गया है अब प्लेट लेंगे और इस तरीके से उल्टा करेंगे और अब हम इसे टर्न कर लेंगे तो बहुत ही इसली टर्न हो जाता है अगर हम इसे ऐसे पल्टे के ना तो तो चलिए अब दूसी तरफ भी पहले ही तेल लगा लिया तो फटा इसे पका है अगर फ्लेम हाई करेंगे तो बहुत जल्दी डार को जाएगा जब तक यह दूसी तरह से सिक रहा है तक यह पर मैंने ली है स्वेजवान चटनी आपके पास पीजा सॉस हो तो वह भी आप यूस कर सकते हैं लेकिन मुझे स्वेजवान चटनी बहुती स्पेश टमाटो केचप आधा टेवल स्पून में डाल रही हूं ग्रीन चिली सॉस चलिए अब जो हमने मैगी का टेस्ट मेकर अलग रखा था था ना बस उसे भी हम इसी स्टेज पर एड़ कर लेंगे तो जो मैगी का टेस्ट मेकर होता है इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता आप इसे अगर सूखा भी खाके देखेंगे ना तो काफी अच्छा लगता है खाने में तो चलिए इन सॉस में हमने जो मैगी का टेस्ट मेकर डालाए ना इससे इन सॉस का टेस्ट तो बढ़ गया है एक हाई लेवल की सॉस भी बनके बिलकुल तैयार है बहुत ही टेस्टी इस सॉस बनी है तो चलिए अब यहां पर हमारा जो बेस है ना वह भी बढ़िया से दूसी तरफ से सिख गया है और अब हम क्या करेंगे यह जो सॉस बनाई है पूरी सॉस को हम इसके ओपर अपलाई करेंगे तो ज्यादा सॉस मैंने नहीं बनाई है सिर्फ इतनी ही बनाई ह कि इसके ओपर अच्छे से हम अपलाई कर सकें तो फ्रेंट्स इस सॉस का कलर देखिए और इसका जो टेक्स्चर है यह भी देखिए खाने में बहुत टेस्टी लगती है अगर आप इस तरीके से सॉस बनाएंगे और सैंडविच में भी लगाएंगे तो भी बहुत ही अदर डिलिशिस यह लगेगी तो चलिए पूरी सॉस को मैंने अपनाई कर लिया है यानि इसके ऊपर और आप हम इसे अच्छे से फैला लेंगे तो लीजी हमने इसे बड़िया तरीके से फैला लिया है ताकि अच्छे से इसके उपर लग जाए तो अब यहां पे मैंने लिया है तो यहां पे मैंने slice वाला चीज लिया है, आपके पास क्यों वाला चीज हो, mozzarella चीज हो, जो चीज हो आप यूज कर सकते हैं, इस तरीके से मैं छोटे चोटे पार्ट में से डिवाइड कर रहे हूं और इसके उपर लगा रहे हूं, तो चलिए हमने इस तरीके से चीज लगा द कि वेज़िटेबल्स नहीं लगाऊंगी, सिंपल जो घर में होता है, प्यास टमाटर और शिम्ला मिर्च, वही केवल हम यहां पे लगाएंगे, मेरे पास स्वीट कॉन था लेकिन मैंने नहीं लगाए, क्योंकि हम बहुत ही सिंपल रेसिपी बना रहे हैं, जो हर किसी के घर में अबिलेबल चीजों से बन सके हैं, तो चलिए, फटा फट से हमने यहां पे प्यास को इस तरीके से कट कर लिया था, और अब हम लगाएंगे शिम्ला मिर्च, तो शिम्ला मिर्च भी हम इस तरीके से एट कर देंगे, फ्रेंड्स जरूरी नहीं है, कि आप यही सबजिया लगाएं, जो सबजियां आपको पसंद हो, गाजर, शिम्ला मिर्च, मटर डाल सकते हैं, यहां पे आप अगर स्वीट कॉन है तो भी एट कर सकते हैं, आप अपनी च्वाइस से सबजियां लगा दीजिएगा, तो चलिए, अब यहां पे हम टमाटर भी एट कर देते हैं, त अब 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 भी एट किया है, जब आप खाएंगे ना तो एक अलगी लेवल का टेस्ट आएगा, तो यहां पे दो स्लाइसीज मैंने चीज उपर से एट किया है, और इसे कर दिया है, कवर कवर करके हम बढ़ियां से पकाएंगे, तो फ्रेंट्स, यहां पे मैंने थोड़ लीजिएगा, अगर नहीं भी टालेंगे, तो सॉस इतनी टेस्टी हमने बनाई थी ना, कि किसी भी और मसाले डालने की ज़रूद नहीं है, तो चलिए, अब फटा फट से हमने इसे पका लिया है, ताकि चीज अच्छे से मेल्ट हो जाओ, और सबजिया भी बढ़ियां से और लीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट ये सूजी और मेगी का पीजा बन करके बिल्कुल तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनाए, फ्रेंड्स में आपको इसका बेस दिखाती हो, तो देखिए कितना जादा अच्छे से कुख हुआ है, बहुत ही प्रॉपर, और जो हमने इस इस तरीके से बना करके देखिए, हमेशा यही तरीका अपनाएंगे, योकि सस्ते में ही आप घर में बहुत ही यूनिक पीजा बना सकते हैं, क्योंकि बच्चे तो अकसर पीजा खाने की जित करते ही हैं, और अपने हातों से हेल्दी बनाएए, टेस्टी बनाएए, और बच तो देखिए, फ्रेंड्स, पीछे से भी देखिए, कितना यादा यह अच्छे से पका हुआ है, और जो इसके अंदर मेगी है ना, जब आप खाएंगे ना, तो आप खुद ही फील करेंगे, मेरे बताने से तो आप उतना नहीं फील कर पाएंगे, लेकिन जब आप बना करक खाएंगे ना, तो आपको खुदी मजा आ जाएगा, और इसके किनारे आप देख सकते हैं कितने बड़ियां सिके हुए हैं, तो चलिए बहुत ही टेस्टी, यह मेगी वाला पीजा बन करके बिलकुल तैयार है, तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको पसंद आयो, अगर तो चलिए इसे खाने, गर्मा गरम, वाओ, बहुत ही सुपर टेस्टी बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही आदा सुपर टेस्टी, तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगती हो, तो प्लीज कमेंट्स जरू करके बताईएगा, तो तब तक के लिए फ्रेंड कि तोर को से तोर टेस्या alma और रेसे आपको यह संद्टी बनाएं बनाएं जरू हैं लेली नार पक def 1914 थे झाल, प्रेंड़ मिल दोगने हो, तोर की खते हैं गर एलता हैं इसे ख्रेंड्स geehr कि थालाईएटे वम बनाएं में कि मम् मैंको यह बाहुत हैं वाएर सकता हैं रेस्